नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका RAM NIWAS MEHRA के साथ। साथियों, एक सितंबर से यह अनिवार्य किया जा चुका है कि आपको शाला दर्पण पर आपकी उपस्थिति अनिवार्य रूप से ऑनलाइन की जानी है। यदि आप आपकी उपस्थिति ऑनलाइन नहीं करेंगे तो उस दिन का आपका वेतन काट लिया जाएगा। और उसी संदर्भ में, उसी आदेश में हमें और निर्देश दिए गए हैं कि यदि आपको किसी भी प्रकार का अवकाश लेना है तो उसके लिए भी शाला दर्पण के स्टाफ विंडो से आपको ऑनलाइन ही आवेदन करना होगा, तभी आपका अवकाश स्वीकृत होगा। आपका अवकाश ऑफलाइन एनी how condition किसी भी तरह से स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो कुछ साथियों का कमेंट मेरे पास लगातार आ रहे थे कि सर मेडिकल लीव यदि हम लेना चाहते हैं तो शाला दर्पण के स्टाफ विंडो से मेडिकल लीव के लिए अप्लाई कैसे करें। तो मेरा आपसे निवेदन है कि आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखिएगा। आज के वीडियो में मैं आपके साथ प्रक्रिया साझा करने वाला हूं जिसके माध्यम से आप आसानी से मोबाइल की सहायता से ही अप्लाई कर पाएंगे मेडिकल लीव के लिए। तो साथियों, आपको आपका क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, उसमें आपको सर्च करना है राज शाला दर्पण dot N I C dot in, जैसा कि आप पहले सर्च करते आ रहे हैं उसी तरह का। तो आपको ऐसा इंटरफेस मिल जाएगा। अब आपको यहाँ नीचे की ओर आना है, जहाँ आपको हमेशा की तरह मिलेगा ऑप्शन स्टाफ विंडो का। तो इस स्टाफ विंडो वाले ऑप्शन पर अब आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे, शाला दर्पण थोड़ा सा प्रोसेस करेगी और इस तरह का पृष्ठ आपके सामने लेकर आएगी। अब यहाँ देखना है आपको राइट हैंड की ओर, जहाँ आपको तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं, इन पर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ ऑप्शन ढूंढना है साथियों आपको डेस्कटॉप साइट का, ताकि आप आसानी से इस पर वर्क कर सके। तो जो ये चेक बॉक्स दिया हुआ है इस पर क्लिक कर लीजिएगा, आपके सामने आपका जो मोबाइल है वो डेस्कटॉप की तरह वर्क करने लगेगा। अब आपको यहाँ राइट हैंड की तरफ कोने में ही मिल रहा है स्टाफ लॉगिन का ऑप्शन, तो इस पर क्लिक कर लीजिएगा। आपके सामने स्टाफ लॉगिन का होम पृष्ठ खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ यूज़र नेम में आपकी व्यक्तिगत शाला दर्पण की एन आई सी I D आपको प्रोवाइड करवा देनी है। उसी के नीचे पासवर्ड का ऑप्शन दिया हुआ है, तो जो भी आपके स्वयं के पासवर्ड हो वो पासवर्ड आप यहाँ एंटर कर लेंगे। उसके बाद आपको एंटर कैप्चा कोड दिया हुआ है, तो जो आपको नीचे ये कैप्चा कोड दिया हुआ है सेम टू सेम इनको यहाँ एंटर कर देना है और फिर करना है सबसे अंत में लॉगिन पर क्लिक। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पृष्ठ खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ आपको जो ये तीन वाइट लाइन दिखाई दे रही है इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने और अन्य ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे। यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई का, तो इस अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा।
आपके सामने फिर से और नए ऑप्शन खुलेंगे और यहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा लीव एप्लीकेशन। तो इस वाले ऑप्शन पर अब आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे फिर आपके सामने लीव एप्लीकेशन का एक नया ऑप्शन खुलकर आ जाएगा। तो अब आपको यहाँ क्लिक कर लेना है। अब शाला दर्पण थोड़ा सा प्रोसेस करेगी और इस तरह से आपकी एप्लीकेशन के लिए फॉर्म खुलकर आपके सामने आएगा, जहाँ ऊपर ही ऊपर आपको आपका स्वयं का नाम डिस्प्ले होगा, उसके नीचे आपकी पोस्ट आपको डिस्प्ले हो जाएगी। अब साथियों आपको वर्क यहाँ करना है लीव रीज़न। तो यहाँ हमें सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है, तो आपको यहाँ सेलेक्ट पर क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने लीव के रीज़न खुलकर आएंगे। तो यहाँ साथियों मेडिकल लीव दो तरह का होता है। यदि आप हॉस्पिटलाइजेशन होना चाहते हैं, हॉस्पिटल में भर्ती होना चाहते हैं तो ये वाला ऑप्शन चुनेंगे। और यदि आप हॉस्पिटल में भर्ती नहीं होना चाहते हैं और आप केवल बाहरी इलाज लेना चाहते हैं, अपने घर पर रहना चाहते हैं, तो यहाँ दूसरा ऑप्शन हमें दिया हुआ है मेडिकल ग्राउंड का। तो इस मेडिकल ग्राउंड वाले ऑप्शन पर अब आपको क्लिक कर लेना है। अब दूसरे नंबर का यहाँ आपको फिर ऑप्शन मिलेगा लीव टाइप। तो साथियों आपको यहाँ सेलेक्ट बॉक्स दिया हुआ है, आप यहाँ जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने लीव की इन्फॉर्मेशन खुलकर आ जाएगी, जैसे आकस्मिक अवकाश और अन्य अवकाश की सूची यहाँ आपके सामने खुलेगी। लेकिन साथियों यहाँ आपको कहीं भी मेडिकल लीव का ऑप्शन नहीं मिलेगा। ऐसी कंडीशन में आपको जो सेलेक्ट करना है वो कम्यूटेड लीव, रूपांतरित अवकाश सेलेक्ट करना है, क्योंकि साथियों ये लीव आपकी बाद में रूपांतरित होगी। फिलहाल अभी आप मेडिकल पे हो तो आपकी जो अवकाश है उसे रूपांतरित आपके नियंत्रण अधिकारी करेंगे मेडिकल के रूप में। तो आपको यहाँ पर रूपांतरित अवकाश सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ दिया हुआ है फ्रॉम। फ्रॉम का मतलब है आप कब से मेडिकल लीव लेना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ कुछ डेट आपको सेलेक्ट करके बता देता हूँ। अब फ्रॉम में मैंने सेलेक्ट कर लिया है नौ नौ दो हज़ार इक्कीस। साथियों जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने एक कैलेंडर बॉक्स ओपन होकर आ जाएगा। वहाँ से आप जो भी डेट सेलेक्ट करना चाहते हैं वो डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ आपको दिया हुआ है दूसरे नंबर का ऑप्शन, इसी में फुल डे का आपको चाहिए या हाफ डे का चाहिए, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप फुल डे का लेना चाहते हैं मेडिकल या हाफ डे का। फिलहाल मैंने यहाँ फुल डे किया हुआ है। उसी के नीचे आपको मिलेगा टू, कहाँ से कहाँ तक आपको मेडिकल लेना है वो डेट आपने वहाँ ऊपर डेट शो कर दी है। उसके बाद आप कब तक आप मेडिकल पर रहेंगे वो डेट आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। उसके लिए भी जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने एक कैलेंडर बॉक्स आ जाएगा, वहाँ से आप डेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसमें भी यहाँ आपको दो ऑप्शन दिए हुए हैं, फुल डे या हाफ डे। तो जैसा भी आपको उचित लगे, आप फुल डे रहना चाहते हैं, हाफ डे रहना चाहते हैं, वो आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको आना है साथियों नीचे की ओर, जहाँ आपको नंबर ऑफ डे दिखाई देंगे, आप कितने दिन मेडिकल पे रहना चाहते हैं वो डे आपको जब आप ऊपर तारीख सेलेक्ट करेंगे तो उसके हिसाब से ऑटोमेटिकली आपको यहाँ डिस्प्ले हो जाएगा। इसमें आपको कुछ भी नहीं लिखना है। उसके बाद आगे आपको मिलेगा हेड क्वार्टर लीव रिक्वायर्ड। यदि आप आपका मुख्यालय छोड़ना चाहते हैं तो आप यस पर क्लिक करेंगे, और आप मुख्यालय नहीं छोड़ना चाहते हैं तो नो पर क्लिक करेंगे। ये मेडिकल की सिचुएशन में दोनों चीज़ें आप ले सकते हैं। यदि आप मुख्यालय छोड़ना चाहें तो छोड़ें और मुख्यालय नहीं छोड़ना चाहें तो नहीं छोड़ें। अब यदि आप साथियों यहाँ मुख्यालय छोड़ने के लिए येस पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ नीचे पूछा जाएगा एड्रेस ड्यूरिंग लीव पीरियड। जब आप लीव पे रहेंगे तो आपका एड्रेस कौन सा रहेगा, वो एड्रेस आपको यहाँ प्रोवाइड करवा देना है। हो सकता है कभी विभाग को आपकी आवश्यकता पड़े तो आपसे कांटेक्ट किया जा सके, इसलिए अब आपको यहाँ साथियों आना है नीचे की ओर, जहाँ मिलेगा आपको एक ऑप्शन रिमार्क का। तो जो भी रिमार्क आप डालना चाहते हैं वो रिमार्क आप यहाँ प्रोवाइड करवा देंगे। उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिल रहा है नेक्स्ट का, तो नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा। अब इस तरह का डायलॉग बॉक्स आपके सामने खुलकर आ जाएगा, जहां आपको मिलेगा leave type, leave from, leave to, number of day, और आपने कौन सा अवकाश लिया है, रूपांतरित अवकाश लिया है, कहाँ से कहाँ तक लिया है, नौ नौ इक्कीस से चौदह नौ इक्कीस। जैसे मैंने एक एग्जांपल के रूप में आपको मैं बता रहा हूँ, तो वो चीज़ें आपको यहाँ डिस्प्ले होगी। आपका कितने दिन का लीव पीरियड रहेगा वो भी आपको यहाँ डिस्प्ले हो जाएगा। अब यदि ये सब कुछ सही आ रहा है जैसा आपने चाहा है वैसा, तो आपको यहाँ एक चेक बॉक्स दिया हुआ है, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे राइट का निशान हो जाएगा और फिर आपको यहाँ अंत में ऑप्शन मिलेगा आवेदन करें, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। आपका जो एप्लीकेशन है मेडिकल की वो आपके डीडीओ को फॉरवर्ड हो जाएगी और जैसे ही वो उसको अप्रूव करेंगे आपकी लीव सैंक्शन हो जाएगी। उम्मीद है साथियों जानकारी आपको अच्छी लगेगी और यह जानकारी यदि आपको अच्छी लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके प्रोत्साहित करना ना भूलें, ताकि आपके लिए मैं ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हमेशा लेकर आता रहूं। और यदि आप मुझसे कोई और अन्य जानकारी चाहते हैं जो शाला दर्पण से जुड़ी हो या अन्य किसी समस्या से जुड़ी हो, तो उसके लिए भी आपका स्वागत कमेंट बॉक्स में है। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे अवश्य बताइएगा। मिलते हैं इसी तरह की अहम जानकारियों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।